जय माता रानी, हर हर महादेव। Neeta Vikram परिवार में सभी सदस्यों का स्वागत है। भोलेनाथ अपने भक्तों पे नियमित कृपा करते हैं, इसलिए उन्हें भोलेनाथ कहा जाता है। सोमवार के दिन शिवजी का पूजन करने का विशेष विधान होता है। जो लोग शिवजी का नियमित पूजन करते हैं, भोलेनाथ उन्हें कभी कष्ट में अकेला नहीं छोड़ते। ऐसे में महाशिव पुराण के अनुसार जब तिथि और वार के योग से कोई दुर्लभ योग बनता है तो उस दिन पे भोलेनाथ अपने भक्तों की हर मनोकामना पूर्ण करते हैं। ऐसा ही शुभ योग कल के दिन पे है। कल सोमवार का दिन है और अष्टमी की तिथि है। ऐसे दिन पे आप दोस्तों छोटा उपाय भी करते हैं तो उसका बड़ा फल आपको प्राप्त होता है, क्योंकि हर उपाय का अपना एक महत्व होता है और महाशिव पुराण में बताए हुए उपायों का तो क्या ही कहना। आज के वीडियो में आपको सोमवार की अष्टमी का बहुत ही अचूक उपाय मैं बताने वाली हूँ, तो कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। Neeta Vikram परिवार में यदि आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करिए और Neeta Vikram चैनल से जुड़ने के लिए चैनल सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, Neeta Vikram के सभी वीडियो इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे आप देखने के लिए Neeta Vikram के पेज से आप जुड़ सकते हैं। पेज को फॉलो करिए और इंस्टा के आईडी को भी लाइक ज़रूर करिए, फॉलो करिए। देखिए, भोलेनाथ को कलयुग में महादेव बताया गया है और जब महादेव किसी पे कृपा करते हैं तो उसके जीवन में जो भी कष्ट होते हैं वो दूर होने लगते हैं। देखिए, मनुष्य जीवन में सुख दुख धूप छाँव की तरह होता है। जिस तरह सुख के दिन आते हैं वैसे ही दुख के दिन आ जाते हैं। जब आपको कोई कष्ट होता है और आप सीधे महादेव से गुहार लगाते हैं तो आपके उन कष्टों से आपको मुक्ति ज़रूर मिलती है, ऐसा शिव पुराण में बताया गया है। मनुष्यों के दुखों का कारण जन्म जन्मांतर में किए हुए उसके कर्म होते हैं। जब भी कोई मनुष्य या नन्हा शिशु जन्म लेता है तो वह अपना संपूर्ण भाग्य भोलेनाथ की कृपा से लिखा के आता है। जब भी दोस्तों हम कोई महापुराण सुनने जाते हैं तो उसमें पहला प्रसंग यही मिलता है कि शिवजी ने भगवान राम के जन्म का पूरा विवरण पहले ही सुन लिया था, यानी जन्म से लेके मृत्यु के बीच में क्या-क्या होना है यह सब भोलेनाथ को इसका ज्ञान होता है। अब दोस्तों भोलेनाथ की ही कृपा से कुछ ऐसे अचूक उपाय होते हैं जिन्हें करा जाता है तो आपके जीवन के हर प्रकार के दुख और कष्ट दूर हो जाते हैं। ऐसे में सोमवार का दिन, सोमवार के दिन पे पड़ने वाले विशेष योग संयोग में जो भी पूजन आप करते हैं उसका विशेष फल आपको 101% ज़रूर मिलेगा। इसलिए बिना मन में संशय रखे आप आज जो मैं आपको उपाय बता रही हूँ उसे ज़रूर करिए। देखिए, भोलेनाथ की पूजा में बेलपत्री का अत्यधिक महत्व होता है। बेलपत्री का जो वृक्ष होता है ये देवी लक्ष्मी का भी प्रिय वृक्ष है ऐसे में सोमवार के दिन पड़ने वाली अष्टमी की तिथि पे यदि आप चाहते हैं आपके घर में बिल्कुल भी दरिद्रता न रहे तो आपको बेलपत्री के सात पत्ते लेने चाहिए। दोस्तों, जब बेलपत्री तोड़ी जाती है तो जो एक युग्म होता है उसमें तीन पत्ते एक साथ होते हैं। इस प्रकार के सात युग्म ले लेने चाहिए। अपने घर में केसरिया चंदन, लाल चंदन से जो सबसे ऊपर का पहला पत्ता होता है उस पर ओम लिखना चाहिए और जो नीचे दाईं और बाईं तरफ की पत्तियां होती हैं उन पे एक पे माँ पार्वती का ध्यान करते हुए एक बिंदी लगानी चाहिए और दूसरी तरफ पे भगवान गणपति का ध्यान करते हुए एक बिंदी लगानी चाहिए। सातों बेलपत्र को इस प्रकार से तैयार कर लेना चाहिए। देखिए, जब शिव जी की पूजा पाठ करा जाता है तो श्रद्धा और विश्वास के साथ जो हम पूजा पाठ करते हैं उसका विशेष फल हमें ज़रूर मिलता है। अब ऐसे में दोस्तों हमें शिवालय में जाके पूजन करना चाहिए। शिवालय आपके घर के आसपास जहाँ भी शिव जी की प्राण प्रतिष्ठा हुई हो, जहाँ शिव जी का नियमित पूजन होता हो, जहाँ जागृत शिव जी हो, वहाँ पे जाके जल चढ़ा के अभिषेक करके यह बेलपत्र जब अर्पित करे जाते हैं तो आपके जीवन पे जो भी आपको इस समय में परेशानियाँ आ रही हों या जो भी आपकी मनोकामना हो वो अवश्य पूर्ण हो जाती है। आपको दोस्तों ज़रूर शिव मंदिर में जाना चाहिए। हो सके तो अपने साथ थोड़े से चावल ज़रूर लेके जाइएगा। अब देखिए, सबके पास चांदी का लोटा नहीं होता है, पर यदि हो तो आपको चांदी के लोटे में शिव मंदिर में जल लेके जाना चाहिए। चांदी का न बन पड़े तो तांबे अथवा पीतल के लोटे में जल लेके जाएं। भगवान शिव जी के मंदिर में जाके आप शिवलिंग पे यह जल अर्पित करें और जल अर्पित करते समय सच्चे हृदय से भगवान को धन्यवाद देते हुए, क्योंकि भगवान ने हमें यह जीवन दिया है और यह जीवन दोस्तों सबसे अमूल्य है, इसलिए भगवान को सबसे पहले धन्यवाद देते हुए उन पे जल अर्पित करें। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय का जाप करें। फिर ये जो सातों पत्ते बेलपत्री के मैंने आपको तैयार करने के लिए बताए हैं, इन्हें एक एक करके ओम नमः शिवाय कहते हुए आप इस जो शिवलिंग है शिवलिंग पे अर्पित करिए। देखिए, जन्म जन्मांतर के पापों की बात करी थी तो ज, जो आम तौर पे होता है, हम सात जन्मों के बारे में हमेशा चिंतित रहते हैं कि हमारे जो जन्म जन्मांतर हैं, पिछले सात जन्मों में जो भी हमसे भूल चूक पाप हुए हैं वो सभी क्षमा हो जाएं। केवल बेलपत्री जब आप शिवजी पे अर्पित करते हैं तो आपके जीवन की जो भी भूल होती हैं, जो भी सब गलतियां होती हैं वो दूर होने लगती हैं और आपको शुभ परिणाम प्राप्त होने लगता है। जब दोस्तों आप कोई भी उपाय करते हैं तो उसको बहुत ही श्रद्धा के साथ करा करें। वैसे तो शिव जी के पूजन में बहुत सारी चीज़ों का प्रयोग होता है, परंतु यदि आप इतना भी पूजन कर लेते हैं तो आपको अद्भुत फल की प्राप्ति होगी। शिव जी का जलाभिषेक करने के बाद शिव जी पे चंदन अर्पित करा जाता है। शिव जी पे आप लाल रंग का चंदन अर्पित कर सकते हैं, इससे भी आपको बहुत फ़ायदा होता है।
दोस्तों, जब आप शिवालय पहुंच जाएं तो वहां जाने के वक्त पे आपको एक दो बातों का बहुत ध्यान देना चाहिए। अक्सर ये देखा जाता है लोग बाग मंदिर में जाते हैं, एक दूसरे से बात करते हैं और वहीं पे उनका ध्यान भंग हो जाता है। जिस काम के लिए आप गए थे आपको वहाँ पे पूर्ण निष्ठा, पूर्ण फोकस रखना चाहिए। शिव मंदिर में जाके इधर उधर की बात, समाज का, दुनियादारी का चिंतन नहीं करना चाहिए। बिल्कुल चुप होके, मौन होके ईश्वर के चरणों में निवेदन करना चाहिए। अपने पूजा को ध्यान के साथ, भक्ति के साथ पूर्ण करना चाहिए। देखिए, दुनियादारी मंदिर के बाहर होती है, मंदिर के अंदर सिर्फ भक्त होते हैं और भगवान होते हैं। ऐसे में शिव जी की कृपा प्राप्त करने के लिए शिव जी के समीप बैठिए। आप जो भी नियमित मंत्र का जाप करते हैं वहाँ पे बैठ के कम से कम 10 मिनट आप जाप करिए। देखिए, हम अपने घर में रहते हैं, यदि हमारे घर में कोई मेहमान आके 10 मिनट बैठ जाता है तो भी हम उसकी बात सुनते हैं। यही है जब हम ईश्वर के घर जाते हैं, यानी मंदिर जाते हैं और वहाँ जाके भगवान से अपनी बात कहते हैं और 10 मिनट बैठ जाते हैं तो बहुत प्रभाव पड़ता है। इस प्रभाव को दोस्तों छोटा नहीं समझना चाहिए। एकदम श्रद्धा भक्ति के साथ वहाँ बैठ के अपने मंत्र का आप बिल्कुल फोकस होके, एकाग्र चित्त होके जाप करिएगा। जितना आपको पुण्य फल प्राप्त होगा वो अपने घर पे यदि आप 10 माला 15 माला भी जाप करते हैं तो आपको नहीं मिल सकता है। देखिए, शिव को कल्याणकारी भी बताया गया है। शिव सत्य हैं, शिव ही सुंदर हैं। ऐसे में शिव जी की महिमा का जितना वर्णन करा जाए उतना ही कम है। अब ऐसे में दोस्तों, यदि आप भगवान के मंदिर में जाके किसी में बुराई ढूंढते हैं, किसी के बारे में बुरा भला सोचने लगते हैं तो आपके पुण्य क्षीण हो जाते हैं। इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि मैंने जो करा है वो भगवान ग्रहण करें और भगवान मुझ पे अपनी पूरी की पूरी कृपा बनाएं, क्योंकि जिस पे शिव जी की कृपा हो जाती है उसके जीवन में किसी भी प्रकार का जहर नहीं रहता। आपके जीवन में किसी प्रकार का तमस, जहर, कोई भी चीज़ें आपके जीवन में ना रहें, आपके जीवन की हर विपत्ति दूर हो जाए, ऐसी कामना के साथ ही आप शिव पूजन करें। और जब अपने घर आएँ, दोस्तों, जिन लोगों के घर में बहुत दरिद्रता रहती है, बिल्कुल पैसे की तंगी है, वह यह सातों के सातों बेलपत्र जो आपने शिव जी पे अर्पित करे हैं उठा के ले आएँ। इन्हें चाहे तो अपनी तिजोरी में रखें, अपने धन स्थान पर रखें, धन की वृद्धि होगी। यदि आप अपने घर नहीं लाना चाहते, क्योंकि कई बार हम बहुत सारे उपाय करते रहते हैं और घर में कहीं बहुत सारे फूल के पत्ते, कौड़ियाँ, गोमती चक्र, बहुत सारी चीज़ें इकट्ठी हो जाती हैं, तो ऐसे में आप शिव जी से सिर्फ प्रार्थना करके हर चीज़ शिव जी के चरणों में छोड़ आएँ। आप देखेंगे स्वतः ही आपको हर प्रकार से फल मिलने लगेगा और आपके जीवन के बड़े-बड़े कष्ट दूर होने लगेंगे। सोमवार की अष्टमी जो होती है दोस्तों, ये बहुत ही दुर्लभ होती है। ये एक शुभ संयोग है जो कि वैशाख के महीने में बन रहा है। वैशाख के महीने में भगवान का मधुसूदन रूप में पूजन करा जाता है। विष्णु भगवान दोस्तों शिव जी के ही पुत्र हैं, एक तरह से देखा जाए तो वह भी शिव जी का पूजन करते हैं और हमेशा शिव जी की कामना, पूजन इत्यादि करने से विष्णु भगवान भी अत्यधिक प्रसन्न होते हैं। तो दोस्तों, जो लोग बैसाख के महीने में पूजा पाठ कर रहे हैं उन्हें कल सोमवार के दिन पे इस उपाय को करना चाहिए। यदि दोस्तों आपको आज का वीडियो समझ में आया है और ये जो लाभदायक उपाय मैंने आपको बताया है यदि आप कर सकते हैं तो ज़रूर करिए। हर छोटे से छोटा उपाय आपकी बड़ी से बड़ी परेशानी अवश्य दूर करेगा। इसी प्रकार से दोस्तों Neeta Vikram चैनल से जुड़े रहिए, आपके लिए सभी जानकारी वाले वीडियो मैं लाती रहूँगी। अगला वीडियो लेके आपसे जल्द ही मिलती हूँ। तब तक के लिए जय माता रानी। अपना ख्याल रखें, शिव जी की कृपा का अनुभव करते रहें और सदैव खुश रहिए, प्रसन्न रहिए और हमेशा हंसते मुस्कुराते रहिए। बुराई भलाई दुनिया के प्रपंचों में मत उलझिए, क्योंकि यह सब आपके पुण्य कर्मों का नाश करते हैं। जो लोग जीवन में तरक्की प्राप्त करना चाहते हैं वो हमेशा हर हर महादेव का जयकारा लगाएं। आप चाहे पूजा करें या न करें, जितना आप श्वास लेते हैं उस समय पे यदि आप प्रभु के नाम का स्मरण करते रहते हैं तो कण कण में आपको भगवान के दर्शन ज़रूर होते हैं। दोस्तों, ये कुछ ऐसे गुप्त सूत्र हैं जो वीडियो के आखिर में आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सोचिएगा कि कहाँ कहाँ आपको भगवान दिखते हैं, कण कण में भगवान होने का क्या तात्पर्य होता है। किसी और दिन दोस्तों विस्तार से इस बारे में चर्चा करी जाएगी। तब तक के लिए जय माता रानी, हर हर महादेव।